नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं abhinav singh। दोस्तों आज 18 और 19 को पूछे गए कुछ क्वेश्चंस मिले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने लिया है, तो उन्हीं का टेस्ट होने वाला है आज। सब लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, सपोर्ट करने के लिए वीडियो को पहले ही लाइक कर दो और वीडियो के आखिरी में ये बात ज़रूर बताना कि आपका कितना क्वेश्चन करेक्ट हुआ है, ठीक है। आपको इससे पता चल जाएगा आपकी तैयारी कितनी है और जो क्वेश्चंस का आंसर नहीं पता होगा वो पता भी चल जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट होने वाला है आज का। और आप लोग भी मुझे क्वेश्चंस भेज दिया करो इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर, वहाँ की मेरी आईडी है abhinav singh 177, वहाँ पे टाइप करोगे ऐसे ही तो हमें मिल जाऊँगा, वहाँ से मुझे क्वेश्चन भेज सकते हो या फिर कमेंट बॉक्स में भी आप क्वेश्चन लिख के भेज दिया करो। जिनका भी एग्जाम हो गया हो कमेंट बॉक्स में भी अगर क्वेश्चन भेज दोगे तो मैं उसको देख के ले लूँगा, ठीक है। और आप में से जो मेरे चैनल पर नए आए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, MS Excel में हाइपरलिंक ऐड करने की शॉर्टकट की क्या है? तो काफ़ी सिंपल से क्वेश्चन है ये, सी नंबर इसका आंसर होगा कंट्रोल प्लस के। हर जगह यही यूज़ किया जाता है कंट्रोल प्लस के, लगभग मैं देखा हूँ बहुत जगह पे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। अब नेक्स्ट, बैंक चेक का भुगतान कौन रोक सकता है? इसका सही आंसर होगा सी नंबर, चेक जारी करने वाला खाता धारक, मतलब जो चेक जारी करता है वही इसको रोक सकता है, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए आपको। अब नेक्स्ट, बैंक से अधिकतम कितने पैसे निकाले जा सकते हैं? इसका सही आंसर होगा सी नंबर। देखो कई तरह के खाते होते हैं, कई तरह के अकाउंट होते हैं और कई तरह के रूल भी होते हैं बैंक से पैसे निकालने के लिए। जैसे एटीएम से निकाला जाता है उसकी लिमिट फोर्टी थाउजेंड होती है एसबीआई में, और चेक से निकालोगे अभी तो दो लाख निकाल सकते हो। उसके लिए भी एक डेबिट कार्ड होता है, प्रीमियम डेबिट कार्ड, उससे भी आप दो लाख निकाल सकते हो। और जो बड़े-बड़े बिजनेस है कुछ लोग दस लाख भी निकाल लेते हैं, लेकिन जो जनरली जो इसका रियल आंसर होगा वो टू लाख, ठीक है। ये बात आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट, MS Excel 2007 का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? इस क्वेश्चन को विजय कुमार ने कमेंट बॉक्स में दिया था और उन्होंने बोला था मेरा नाम ज़रूर ले लेना, तो उनका नाम मैंने ले लिया विजय कुमार। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी इन्होंने भेजा था और उन्होंने बोला कि आपको हेल्प मिली मेरे वीडियोस से। तो डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन की बात करें, इसका सही आंसर होगा B number X L S X, ठीक है। डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है ये 2007 का या फिर उसके ऊपर। एक्सएमएल जो फाइल हो गया है ना 2007 के बाद, उसके पहले क्या होता था एक्स एल एस, जो ए नंबर है ये 2003 का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है, दोनों आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट, खाता खोलने के लिए न्यूनतम कितनी उम्र होनी चाहिए?
इसका सही आंसर होगा सी नंबर, 10 वर्ष। ये सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर चुका हूँ कभी ना कभी, जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं मैं देख रहा हूँ, जो भेज रहे हैं मेरे पास। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैंने नहीं बताया आपको। अब नेक्स्ट, पैन का पूर्ण रूप क्या है? इसका सही आंसर होगा बी नंबर। सिंपल सा क्वेश्चन है, परमानेंट अकाउंट नंबर। ठीक है, अब नेक्स्ट, बैंक ड्राफ्ट कौन जारी करता है? तो इसका सही आंसर होगा ए नंबर, कोई भी बैंक। ठीक है, जिस बैंक ड्राफ्ट होता क्या है, जैसे कोई संगठन होता है या फिर कोई भी उसके नाम पे जारी किया जाता है, समझ लो आप उसको पैसा दे रहे हो, गारंटी होता है वो एक तरह से। ठीक है, वो ड्राफ्ट क्या है, एक गारंटी है कि हाँ आपने पैसा दिया, बस, और कुछ बैंक ड्राफ्ट कुछ होता नहीं है। और जिस भी बैंक से आप चाहोगे बनवा सकते हो बैंक ड्राफ्ट, वो एक गारंटी होता है बैंक ड्राफ्ट। ठीक है, अब नेक्स्ट, सर्च इंजन का कार्य क्या होता है? इंटरनेट पर किसी भी सूचनाओं को ढूंढना, डब्ल्यू डब्ल्यू पर दस्तावेजों को ढूंढना, या फिर कंप्यूटर और इंटरनेट के बीच इंटरफेस उपलब्ध कराना, या ए एन बी दोनों। इसका सही आंसर होगा ए एन बी दोनों। ये दोनों तो एकदम सही बोल रहा है ये कि यही होता है सर्च इंजन का काम। तीसरा क्या बोल रहा है, कंप्यूटर और इंटरनेट के बीच इंटरफेस, ये काम समझ लो ब्राउजर करता है, वेब ब्राउजर जो होता है वो ये काम करता है। अब नेक्स्ट, सबसे ज़्यादा शाखाएं किस बैंक की हैं? ये भी क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ आपको। इसका सही आंसर होगा A number, S B I. Simple सी बात है, एस बी आई सबसे बड़ी बैंक है भारत की, ये कभी भूलना मत। अगर सबसे बड़ी बैंक की बात पूछे तो एस बी आई, सबसे ज़्यादा शाखाएं भी एस बी आई की हैं। अब नेक्स्ट, डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका सही आंसर होगा ए नंबर, टिम बर्नर्स ली। ठीक है, अब नेक्स्ट, नेटवर्क गेटवे क्या है? यह एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क के डिवाइस को जोड़ता है, दो नेटवर्क या वर्क स्टेशन के बीच लिंक या गेट की तरह काम करता है। एक आईपी एड्रेस है जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन। बताओ इसका सही आंसर कौन सा होगा? तो इसका सही आंसर होगा डी नंबर, उपरोक्त सभी। ये सारे काम करता है गेटवे। ये बात आपको पता होना चाहिए। पूरा गेटवे का डिफिनेशन मैंने दे दिया है, तो गेटवे का डिफिनेशन यही होता है। तो जो भी आए आप समझ लेना, वही आपको करना है। ठीक है, अब नेक्स्ट, इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क है जो केवल किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ही उपलब्ध होता है। ये ट्रू है या फॉल्स?
तो ये हो जाएगा ट्रू, बिल्कुल सही बोल रहा है। क्वेश्चन आया था कि इंटरनेट क्या है, ठीक है, तो उसको मैंने ट्रू एंड फॉल्स में कन्वर्ट कर दिया। पूरा डेफिनेशन आपको मैंने दे दिया है कि इंटरनेट होता क्या है आखिर। अब next, browser world wide web पर सूचनाओं तक पहुंचने का माध्यम है, मतलब वेब ब्राउज़र। तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है, वेब ब्राउज़र का काम वही होता है। अब नेक्स्ट, क्रे एक सुपर कंप्यूटर है, ये ट्रू है या फॉल्स? तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, एलसीडी का पूर्ण रूप लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले है, ट्रू है या फॉल्स? तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है, यही होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। अब next, X point two five wide area network में प्रयोग होने वाला एक प्रोटोकॉल है, ये ट्रू है या फॉल्स? बिल्कुल सही बोल रहे हैं, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको बताया था ये एक पैकेट स्विचिंग प्रोटोकॉल होता है, एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है जो कि वाइड एरिया नेटवर्क में यूज होता है। पैकेट स्विचिंग ये भी आपको पता होना चाहिए, और वाइड एरिया नेटवर्क में यूज होता है, प्रोटोकॉल होता है ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल। अब नेक्स्ट, सर्च इंजन को वेब ब्राउजर में बदला जा सकता है, ये ट्रू है या फॉल्स? तो हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ऐसा कुछ हो नहीं सकता, ठीक है। सर्च इंजन अलग होता है, वेब ब्राउज़र अलग होता है। जैसे गूगल है, गूगल एक सर्च इंजन है, उसका एक वेब ब्राउज़र भी बनाया उसने जिसका नाम है क्रोम। तो इस तरह से होते हैं अलग अलग है दोनों का काम। ये सर्च करता है कोई चीज़ और ये, ये प्रोवाइड करता है कि आप उस पर कुछ ढूंढ सकते हो या फिर कुछ सूचनाओं तक पहुंच सकते हो ब्राउज़र के द्वारा। अब नेक्स्ट, एमडीए का पूर्ण रूप मोनोक्रोम डिस्प्ले अडाप्टर है, ये ट्रू है या फॉल्स? तो बिल्कुल सही बोल रहा है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। ये एमडी होता क्या है, मोनोक्रोम डिस्प्ले अडाप्टर जो है वो क्या है, एक वीडियो डिस्प्ले चिप है, किसका, आईबीएम का, ठीक है। ये आईबीएम का पार्ट होता है मोनोक्रोम डिस्प्ले अडाप्टर, ये वीडियो चिप होता है एक। अब नेक्स्ट, एक एमबी में अस्सी हज़ार बिट्स होते हैं, ये ट्रू है या फॉल्स? ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि एक एमबी में अस्सी हज़ार नहीं बल्कि अस्सी लाख होते हैं, ध्यान देना ये बात, ठीक है। अस्सी लाख बिट्स होते हैं एक एमबी में। अब नेक्स्ट, वेब पेज रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की एफ फाइव है, ये ट्रू है फॉल्स?
तो बिल्कुल सही बोल रहा है ये, एफ फाइव रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की होती है, हर जगह यही यूज किया जाता है, ठीक है, रिफ्रेश करने के लिए। अब नेक्स्ट, इंटरनेट बैंकिंग क्या है? खाता का परिचालन इंटरनेट द्वारा, खाता का परिचालन एटीएम द्वारा, या फिर ए एन बी। इसका सही आंसर होगा ए नंबर, सिंपल सी बात है, खाता का परिचालन इंटरनेट द्वारा, ठीक है, मैंने पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ इसके बारे में। अब नेक्स्ट, बैंक में खाता कौन खोल सकता है? भारतीय नागरिक, अनिवासी भारतीय, अनपढ़ या फिर सभी। इसका आंसर होगा डी नंबर, उपरोक्त सभी। तो हर कोई खोल सकता है, सिंपल सी बात है। फिर दोस्तों आप सभी का टेस्ट यहीं पे समाप्त होता है। इतने क्वेश्चन मिले थे मुझे, और सब लोग ज़रूर बताना कमेंट में कि कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए, 22 में कितने करेक्ट हुए हैं, और वीडियो को सब लोग लाइक ज़रूर कर देना। फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।